सिवनी मालवा कॉंग्रेस पार्टी के द्वारा इस्थानिय दर्मशाला में बूत कमेटी और मनलम की बैठक आयोजित की गई जिसमें दिल्ली से आय प्रभारी हर्शवर्दन द्वारा पार्टी के दिशा निर्देशों की जानकारी दी गई वियो 22 जैसे जैसे चुनाओ नजदिक आते जा रहे हैं वेसे वेसे तमाम राज़ितिक पार्टी की बैठकों का दोर शुरू हो गया है सिवनी मालवा के स्थाने दरमशाला में भी कॉंग्रेस पार्टी की बैठक का युजन किया गया जिसमें ओल इंडिया कॉंग्रेस कमीटी के सचीव हर्श वर्दन जी एवं जिले के परियवक्षक नंदा मातरे बैठक में शामिल हुए वा आगामी विदान्सवा चनाओं के मद्दे नजर पार्टी के हाई कमान के निर्देश कारेकरताओं को दिये बैठक में पूरो विदायक ओम रगोंशी सिवनी मालवा ब्लॉक कॉंग्रेस कमीटी के अद्यक्ष सुशील खत्री प्रमोद नागेश्वर सुदेश शर्मा एवं भारी संख्या में कॉंग्रेस पार्टी के पदादी कारी एवं कारेकरता शामिल रहे सिवनी मालवा से शाशीकान शर्मा की रिपोर्ट अद्रकरन बहुत जोर से बहरा है और इसके लिए अपने आपने नतीज आने के पास करारा जवाब बढ़े-बढ़े राश्टी शेनल जो इस सब्सक्रावे दिखा रहे हैं उसके भी बता रहे हैं कि इस बार पुन्हा भर्तियंदा पार्टी की सरकार मध्यपर्देश्रों बढ़े हैं इसके बार पर अपने आपने इस सब चीजों को उजाहित कर चुकिया है और मैनिफेस्टर लिंके लिंग बाद यह सारी चीज़ें अपने आपने खाम लागें